जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में सीडीएस में आए हुए Geography के क्वेश्चंस की बात करेंगे। इस बार का जो ट्रेंड है वो पिछले साल के ट्रेंड के सिमिलर ही है और बाकी सालों के मुकाबले एनसीईआरटी और PYQs का ही रेलेवेंस है। केवल एक या दो सवालों को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटीज और PYQs के हैं। और यही रीज़न है कि ये सारे क्वेश्चंस हमारे बैच से भी हैं, क्योंकि हमने एनसीईआरटीज और PYQs को बहुत ही होलिस्टिकली कवर किया है। तो अब हम वन बाय वन पहले डिस्कस करते हैं, देन मैं एंड में आपको बाकी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो हमें कवर करना है वो ये अंटार्कटिका के बारे में पूछ रहे हैं। तीसरा स्टेटमेंट देखिए, जो माउंटेन रॉस है ये हाईएस्ट पीक है इस कॉन्टिनेंट का। सेम सवाल अगर आप देखो तो सीडीएस में 2024 में ही, यानी ये जो फर्स्ट वाला पेपर हुआ ना, उसमें ये पूछा गया, दो स्टेटमेंट थे। तो इसमें से जो दूसरा था वो ये कि माउंट विंसन हाईएस्ट है, और ये बात हमने पढ़ी भी थी, ये मैंने यूट्यूब पे भी फ्रीली एनालिसिस करी थी और बैच में भी कवर किया था, ठीक है। तो माउंट विंसन हाईएस्ट है, माउंट विंसन है, बट यहाँ इन्होंने माउंट रॉस कहा है गलत, तो थ्री को आप कर दीजिए एलिमिनेट, आंसर आ गया। थ्री को जैसे हम एलिमिनेट करेंगे आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। तो इस तरीके से विद इन सेकेंड हम मार्क कर पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि ये PYQ है डायरेक्ट। और अगर इन क्वेश्चंस में आपकी गलतियां हुई हैं तो फिर आपको ये री एनालाइज करने की नीड है, इन क्वेश्चंस में कैसे मिस्टेक हो रही हैं उन्हें हमें रेक्टिफाई करना होगा। आगे बढ़ते हैं। ओके, ये क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पीक्स के बारे में पूछा गया है और आपको बताना है कौन कौन सा इसमें भारत में है। अब देखिए ये क्वेश्चन हार्ड है अगर आपने PYQs बहुत होलिस्टिकली नहीं कवर किया है तो। अभी रिसेंटली EPFO PA का पेपर हुआ था, सेम क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है, बट यहाँ पे पूछा गया था नॉट सिचुएटेड और यहाँ पूछा गया है सिचुएटेड। क्या थे स्टेटमेंट्स वो भी देख लेते हैं। धौलागिरी, नामचा बरवा, कामेत, मकालू। और इसमें जो पूछा गया था वो भी था धौलागिरी, मकालू, कामेत और नामचा बरवा नहीं था, बस यहाँ नंदा देवी था, ठीक है, बिल्कुल जरा सा डिफरेंस है। तो यहाँ नॉट सिचुएटेड बोला गया, तो देखिए जो धौलागिरी है और मकालू है ये भारत में नहीं है, धौलागिरी नेपाल में है। और विश्व में जो 8000 मीटर से ज़्यादा वाले जो माउंटेन्स हैं ना, उन्हें हम 8000 ही पर्वत कहते हैं, एट थाउजेंडर्स। तो इन एट थाउजेंडर्स में से धौलागिरी का भी नाम आता है। धौलागिरी सेवेंथ हाईएस्ट माउंटेन है पूरी दुनिया का और ये नेपाल में देखने को मिलेगा। जबकि कामेट जो है वो भारत में है, मकालू भी अगेन नेपाल में है, ठीक है, और नंदा देवी जो है भारत में है। तो यहाँ अगर हम देखें इस क्वेश्चन में धौलागिरी, नामचा बरवा, कामेत और मकालू में, तो इसमें से जो धौलागिरी, नामचा बरवा और जो कामेत है, क्या ये सारे भारत में है? बिल्कुल नहीं, ये जो धौलागिरी है नेपाल में है। तो जैसे ही हम फर्स्ट को एलिमिनेट करेंगे हमारे पास दो ऑप्शन बचेंगे, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। आगे हम देखते हैं नामचा बरुआ और आ, कामेत और मकालू। तो देखिए कामेत जैसा कि मैंने बताया इंडिया में है, तो बस हमारा आंसर निकल कर आ गया सी टू एंड थ्री, यानी जो नामचा बरुआ है और जो कामेत है ये भारत में है।
और जो कामेत है उसकी लोकेशन ध्यान रखिएगा, ये हमारे गढ़वाल क्षेत्र में है, उत्तराखंड में, ठीक है। और मकालू तो ऑब्वियसली हमने बात करी नेपाल में, तो ये तो एलिमिनेट हो ही जाता है। तो आंसर इसका क्या है? आंसर जो है इसका ऑप्शन सी है, टू एंड थ्री। और ये सेम क्वेश्चन यहाँ पूछा गया ईपीएफओ में, इसलिए मैंने आपसे कहा कि PYQs इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये रिसेंट के पेपर इवन दो तीन सवाल डायरेक्टली सिविल सर्विसेज से हैं, कुछ एक सवाल तो डायरेक्ट सीडीएस के रिपीटेड हैं जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन देखा, और कुछ तो एनडीए से हैं, और बहुत सारे सवाल सीएपीएफ से रिपीटेड हैं, ठीक है। अभी मैं एंड पर इनकी चर्चा करूंगा, अभी बस आप पैटर्न को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करिएगा। तो यहाँ क्या आंसर था वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए इसमें से जो धौलागिरी है और जो मकालू है, जैसा कि हमने चर्चा करी, ये नेपाल में है ना कि भारत में, ठीक है। बाकी के जो कामेट है और नंदा देवी है ये भारत में है। तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, बिकॉज हमसे नॉट सिचुएटेड पूछा गया था। इस पर बहुत आपको ध्यान देना है, यहाँ पे भी बहुत लोग गलतियाँ करते हैं, नॉट को अगर नहीं देखा जाए तो बहुत बड़ी मिस्टेक हो सकती है। अगला सवाल देखिए, इसमें राइन नदी के बारे में पूछा गया है, ठीक है, राइन नदी के बारे में। पहला ये कह रहे हैं जो राइन नदी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है नॉर्दर्न जर्मनी में इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के लिए। इंडस्ट्रियल एक्टिविटी का मतलब होता है औद्योगिक विकास के लिए, यानी इंडस्ट्रीज वगैरह में इन नदियों के पानी का यूज होता है। दूसरा ये कह रहे हैं कि जो रोटरडम का बंदरगाह है ये राइन नदी के मुहाने पर है। ये सेम सवाल अभी आरओ का पेपर हुआ था, ठीक है, उसमें पूछा गया था। और यही बात है जब मैं आपसे कहता हूं कि अब जो यूपीएससी का पैटर्न है वो थोड़ा स्टेट पीसीएस की तरफ टिल्ट हो गया है। इसका मतलब ये है कि फैक्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं और वो क्वेश्चन जो थोड़े पहले कम पूछे जाते थे, जैसे ये जो क्वेश्चन है इसमें भी फैक्ट का रोल है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये तो डायरेक्टली वही पूछना चाह रहे हैं कि कौन-कौन से स्टेट में है या किस देश में है, तो अगेन ये भी फैक्ट है। अब यहाँ आप देखो तो ये भी फैक्ट है। तो इस तरीके से फैक्चुअल क्वेश्चन का नंबर बढ़ रहा है जो कि स्टेट पीसीएस में पहले पूछा जाता था, या इसे बहुत लोग मैप बेस्ड क्वेश्चन भी कहते हैं, ठीक है, मानचित्र पर आधारित ये सवाल है। पहले इस सवाल को डिस्कस करते हैं, और ये सारे पेपर्स मैंने यूट्यूब पे भी करवाए हैं, बैच पे भी, और ये आप देखो ना 2024 के ही पेपर हैं, तो ऑब्वियसली फिर डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, तो इसमें क्या पूछा गया था, राइन नदी एक इंपॉर्टेंट पाथवे, सेम लाइन है, कुछ भी चेंज नहीं है, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। बस ऑप्शन ये चेंज है, इसमें इन्होंने नीदर वन नॉर टू पहले पूछा था, बाकी सब कुछ सेम है। तो ये बात सच है, राइन नदी जो है वो ये आपको देखने को मिलेगी जर्मनी में, और नॉर्दर्न जर्मनी की एक बहुत महत्वपूर्ण नदी है, खास तौर से उद्योगों के पर्सपेक्टिव से। और ये राइन नदी का मुहाना है जहां आपको रोटरडम बंदरगाह देखने को मिलेगा। तो आंसर इसका सी है। आगे बढ़ते हैं, तो ये जो क्वेश्चन है इसमें आपसे बाजरे के बारे में पूछा गया है। इस क्वेश्चन को हम एंड में लेते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे कंसेप्ट हमें कवर करने हैं। पहले हम tough question, so called tough question की बात करेंगे।
अगला जो सवाल है उसमें आपसे गंगा बेसिन के बारे में पूछा गया, ये किस राज्य का भाग है? छत्तीसगढ़ का, हिमाचल का, राजस्थान का। सीआईएसएफ का पेपर अगर हम देखें लास्ट ईयर, सेम क्वेश्चन था कि गंगा बेसिन जो है उसमें से कौन से स्टेट इसका पार्ट है। बस ऑप्शन अलग थे, कुछ ऑप्शन सिमिलर थे, कुछ ऑप्शन अलग थे। तो देखिए जो गंगा बेसिन है ना, ये छत्तीसगढ़, हिमाचल, राजस्थान तीनों स्टेट का पार्ट है। हाँ ये देखिए, तो जो हमारी CDS की बैच है सूरवीर, उसमें हमने ये बहुत डिटेल में कवर किया था। इवन सभी नदियों के बारे में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, Indus river system, Ganga river system, सब पर हमने बात करी थी। तो ये गंगा सिस्टम के बारे में मैंने बहुत कुछ बताया था आपको। फिर हमने मैप से कवर किया था इनकी सहायक नदियों के बारे में और ट्रिब्यूटरीज के बारे में। फिर कुछ शहरों के नाम थे जिसे हमें क्रम में लगाना था, ये भी सवाल बहुत रिसेंट का था। देखिए ये स्टेट पीसीएस के हम कवर भी क्वेश्चन को भी कवर करते हैं बिकॉज ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आप देखिए ना, ये जो क्वेश्चन था ये डायरेक्ट सीडीएस में रिपीट था, आई थिंक ये यही होगा। हाँ ये देखिए क्या पूछा था इन्होंने, वेस्ट टू ईस्ट, गंगा नदी के बगल में जो शहर है, यही चीज़ आप देखो यहाँ पे जो पूछा गया इसमें, यस यहाँ पे ईस्ट टू वेस्ट पूछा गया। तो यही पैटर्न है, स्टेट पीसीएस के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा रिपीट कर रहे हैं। आप रिसेंट के 2-3 सालों के सारे स्टेट्स के क्वेश्चन जरूर कवर करें। तो यूट्यूब पे भी मैं बहुत सारे पेपर करवाता हूँ, बट बैच में कंप्लीट रहता है, ठीक है, लास्ट 5 ईयर्स के सारे स्टेट पीसीएस के और यूपीएससी के सारे पेपर्स के। खैर अभी हम इसकी बात करते हैं। हाँ तो ये जब क्वेश्चन मैंने करवाया था जिसमें गंगा बेसिन में कौन सा स्टेट पार्ट है, ठीक है, तो इस टाइम पे हमने ये आंसर की बात करी थी कि हिमाचल प्रदेश जो है ये इसका हिस्सा है। और कौन कौन से स्टेट है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, झारखंड है, वेस्ट बंगाल है, हरियाणा, हिमाचल, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, दिल्ली, इतने स्टेट्स की हमने बात करी थी, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से शामिल हैं, आ, ये कौन सा आ, ये रहा, हाँ छत्तीसगढ़ भी है, हिमाचल भी है, राजस्थान भी है, तो आंसर इसका डी होगा, कोई कंफ्यूजन की नीड नहीं है, ठीक है। इसके साथ ही आप ये क्वेश्चन देखिए, इसमें इन्होंने पूछा था कि काबिनी जो है वो किस पेनिनसुलर रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। अब ये सेम क्वेश्चन आप देखो, रिवर काबिनी किसकी ट्रिब्यूटरी, अभी जो पेपर हुआ ना उत्तराखंड पीएससी का, आई थिंक लास्ट मंथ, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, काबिनी किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो ऑब्वियसली कावेरी की, ठीक है। काबिनी किसकी ट्रिब्यूटरी है, कावेरी की। तो यहाँ बस ऑप्शन इन्होंने डी में दिया है, कावेरी, ठीक है। तो इस तरीके से PYQs हेल्प कर रहे हैं। हालांकि ये सवाल आसान है या हार्ड, मैं इस पर नहीं जा रहा हूँ, मैं बस ये बता रहा हूँ कि ये इस तरीके से रिपीटेड है। वैसे मुझे लगता है ये क्वेश्चन हमने बैच में भी कवर किया है बिकॉज ये एनसीईआरटी में भी है और हर जगह है। हाँ देखिए ये क्वेश्चन था, कौन सा था, तो इसमें इन्होंने पूछा था, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्रैक्टिस कर लेते हैं। ट्रिब्यूटरीज को हमें मैच करना था, ठीक है। तो पहला है कृष्णा, और हमें जो सहायक नदियों के नाम दिए गए हैं वो है तुंगभद्रा, घाट प्रभा, मालप्रभा। दूसरी नदी है गंगा, गोमती, कोसी, गंडक। तीसरी है यमुना, केन, बेतवा, चंबल। और चौथी है कावेरी, काबिनी, भीमा और हेमावती। तो देखिए इसमें जो भीमा नदी है ना, ये मैं कैसे याद रखता हूँ, मैंने भी आपको ये बताया है कि जो भीम है और जो भगवान कृष्ण है, ये दोनों ही महाभारत के पात्र हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कृष्णा की सहायक नदी है भीमा, ठीक है। तो ये डी तो गलत है, जैसे ही डी को आप हटाओगे आंसर आ जाएगा, क्या होगा, ऑप्शन ए।
है ना। आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए, ठीक है। तो अब ये चीज़ यहाँ पूछी गई है तो भीमा अब यहाँ साफ तौर से हम पढ़ पा रहे हैं कि कावेरी की नहीं है बल्कि कृष्णा की है, ठीक है, जैसे मैंने बताया। और काबिनी किसकी है? कावेरी की, ठीक है। तो यहाँ जो आंसर होगा कौन सा? हाँ ये कौन सा होगा? कावेरी, ठीक है। तो ऑब्वियसली अब देखिए हर क्वेश्चन में मैं नहीं बताता हूँ कि ये बैच में कवर्ड है, जिसे मैंने कहा कि एनसीईआरटी और PYQs में, तो ऑब्वियस सी बात है वो क्योंकि बैच का ही वो पार्ट है, ठीक है। हाँ ये देखिए ये क्वेश्चन अभी मैंने अलग से लिख दिया है, खैर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ तो इसमें एस वेव के बारे में पूछा गया। पहला ये कह रहे हैं कि एस वेव ज़्यादा स्लो होती है पी वेव से। अब ये सिविल सर्विसेज का पेपर अगर आप देखो तो इसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो पी वेव है ये पहले रिकॉर्ड किए जाते हैं, ठीक है, पी वेव पहले रिकॉर्ड किए जाते हैं एस वेव से, यानी पी वेव क्या होंगे? फास्ट होंगे। ये देखिए एनडीए में भी पूछा गया 2023 में ही, इसमें इन्होंने जो तीसरा स्टेटमेंट दिया था वह ये कि पी वेव ज़्यादा फास्ट मूव करते हैं और सबसे पहले सतह पर पहुंचते हैं। तो पी वेव अगर फास्ट मूव करते हैं दैट मीन्स पी वेव से ज़्यादा स्लो है एस वेव, तभी तो पी वेव फास्ट मूव करते हैं, यानी ये हो गया करेक्ट। अगला देखिए ऑप्शन बी में ये कह रहे हैं कि अर्थक्वेक के टाइम पे क्या होता है, जो एस वेव है ये कम खतरा पहुंचाते हैं बिल्डिंग्स वगैरह को, ओवरपास हाईवे वगैरह को। अब ये बात सरासर यहाँ पे गलत है। एनसीईआरटी में ये मैंने कंप्लीट पढ़ाया है, ठीक है। अगर आप यूट्यूब भी अगर आपने हमारा फॉलो किया है तो एक सात साढ़े सात घंटे की वीडियो है जिसमें मैंने कंप्लीट फिजिकल Geography डिस्कस की है लाइन बाय लाइन, और वो भी सारे PYQs के साथ। ये आप पढ़ोगे, यहाँ इन्होंने साफ तौर से बताया है कि जो एस वेव्स हैं और इसके बाद जो सरफेस वेव्स हैं दोनों ही बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे साफ तौर से गलत है, हमसे गलत पूछा गया तो आंसर इसका बी होगा। ये जो क्वेश्चन है वो फिजिकल Geography से है और बहुत बार हर साल अर्थक्वेक पे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। वो मैं आपको कभी फाइल दिखा दूंगा और इवन मैं यूट्यूब पे भी मैंने ये कवर किया है, ठीक है, तो उसकी वीडियो भी मैं डाल दूंगा लिंक में, वो आप कवर करना। आ, मुझे लगता है कि कम से कम 35-40 सवाल हैं जो अर्थक्वेक के ऊपर पूछे गए हैं, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन एलिमिनेशन से भी बहुत आसान था, कई बार मैंने आपको बताया है कि एस फोर एस वेव यानी जो सेकेंडरी है वो और एस फोर सॉलिड, ऐसे भी याद रखिए या जैसे रखिए, बट याद आपको रखना ही है कि जो एस वेव है वो सिर्फ सॉलिड से पास करती हैं, जबकि जो प्राइमरी वेव है वो सॉलिड लिक्विड गैस तीनों से पास करती हैं, ठीक है। अब आप लॉजिक लगाइए, क्या लॉजिक लगाइए कि जो एस वेव है ये केवल सॉलिड से पास कर रही है, बट हमारा जो अर्थ का इंटीरियर है वो सारा सॉलिड तो है नहीं, जैसे कोर। तो यहां जब इन्होंने कहा कि ये केवल अर्थ के आउटर कोर से ही मूव करती है, यानी ये बात सच है, क्योंकि इनर कोर कैसा है, इनर कोर के बारे में या इवन आप देखो ये seismologist have concluded that the earth outer core must be liquid और फ्लूइड। आउटर कोर कैसा है, आउटर कोर लिक्विड है, ठीक है। ये बात भी हम अंदाजा लगा पा रहे हैं। और ये सब कैसे हो रहा है, इस कारण से हो रहा है क्योंकि जो एस वेव है वो सिर्फ सॉलिड में ट्रेवल कर रही है, राइट। इसमें हम एक शेडो जोन का भी कंसेप्ट पढ़ते हैं, उससे भी हमें काफ़ी क्लैरिटी मिलती है कि कुछ वेव्स सारे के सारे पार्ट में नहीं पहुंच पाते हैं, ठीक है। खैर इसकी चर्चा हमने की हुई है ऑलरेडी, आगे बढ़ते हैं।
केमिकल वेदरिंग के ऊपर सवाल था, ये डायरेक्ट फिजिकल Geography से क्वेश्चन है जो हमारी एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास वाली, बट ये PYQ में है तो मैंने अलग से उसका अभी स्क्रीनशॉट नहीं लिया है। पहला ये कह रहे हैं acid action, hydrolysis, salt crystal growth या ऑक्सीडेशन। सीएपीएफ में ये क्वेश्चन पूछा गया, सेम क्वेश्चन था, केमिकल वेदरिंग का उदाहरण कौन सा है, नहीं है, तो साल्ट क्रिस्टल ग्रोथ जो है वो केमिकल वेदरिंग का उदाहरण नहीं है। आप खुद समझिए ना, अगर कोई साल्ट क्रिस्टल ग्रो हो रहा है तो वो केमिकल वेदरिंग कैसे होगी? वेदरिंग में तो चीज़ें टूटती हैं, है ना। बहुत आसान भाषा में ये मैंने समझाया, आप जरूर एक बार रेफर करिए, इवन यूट्यूब का लेक्चर भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। ये बस एक ऐसा क्वेश्चन था जो हमने ना ही एनसीईआरटी में है ये डायरेक्टली और ना ही ये हमने डायरेक्ट वर्ड पढ़ा था, बट ये भी अगर हम लॉजिक लगा पाए यहाँ पे, पहला ये इन्होंने कहा कि आर्क वोल्केनो जो है ये डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री के पास देखने को मिलते हैं, तो कुछ ऐसी बात है कि जो कन्वर्जेंट बाउंड्री है जिसे जिसमें चीज़ें कन्वर्ज होती हैं, दो प्लेट्स आकर कन्वर्ज होते हैं इस तरीके से, ठीक है, एक दूसरे के नीचे सबडक्ट कर जाते हैं। इसमें क्या होता है, मैग्मा निकलता है और जो सबडक्टिंग प्लेट है क्योंकि वो मेल्ट करते हैं, इस कारण से मैग्मा जनरेट होता है, और इसी मैग्मा से यही मैग्मा जो है राइज होकर वोल्केनिक एयर को जन्म देते हैं, ठीक है। जो एंडीज माउंटेन है ना और जो मरीना ट्रेंच है, ये दोनों वोल्केनिक आर्क के एग्जाम्पल हैं। जबकि जो डाइवर्जेंट बाउंड्री है ये, इसमें क्या होता है, नाम से ही समझ आ रहा है डाइवर्ज हो रहे हैं, दोनों प्लेट्स क्या हो रहे हैं, डाइवर्ज हो रहे हैं। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मिड ओसेनिक रीज। इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आया है कि मिड ओसेनिक रीज किस तरीके के बाउंड्री में देखने को मिलती है। बहुत अच्छे से आपको याद रखना है डाइवर्जेंट बाउंड्री में, ठीक है। बस ये बात अगर आपको समझ आए कि हाँ ये डाइवर्जेंट की बात नहीं कर रहे हैं, कन्वर्जेंट की कर रहे हैं, तो पहला हो जाएगा गलत, और बाकी दोनों आसान है क्योंकि जो हाईएस्ट वोल्केनो है जैसा हमने पढ़ा आर्क टाइप में बहुत सारे हैं जिनमें जो एंडीज है वो भी है, है ना, ये देखिए। और इसी तरीके से इसके अलावा जो है वो ओजस डेल सालाडो भी है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो क्वेश्चन है उसमें ये पूछा गया कि जो I S F R report है यानी Indian state of forest report, उसके अकॉर्डिंग कौन सा टॉप थ्री में नहीं है। एनडीए में क्वेश्चन पूछा गया था कि largest forest cover I F S R report के अकॉर्डिंग किस स्टेट के पास है, तो largest forest cover Madhya Pradesh के पास है, ठीक है। और इसमें जो टॉप थ्री है ना उनमें मध्य प्रदेश भी शामिल है, छत्तीसगढ़ भी है, अरुणाचल भी है, बट महाराष्ट्र शामिल नहीं है, ठीक है। तो ये भी आप देख सकते हो, डायरेक्ट PYQ बेस्ड क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, स्ट्रॉन्ग प्रेशर ग्रेडियंट जो है वो वेदर मैप में क्या दिखाते हैं, तो ये अलेवेंथ फिजिकल Geography है, प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। तो प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है, जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर में यानी जो वायुमंडल के द्वारा हमारे एटमॉस्फेयर के द्वारा जो दबाव लग रहा है, जो प्रेशर लग रहा है, उसमें डिफरेंस होता है, तो इसके कारण जो फोर्स जनरेट होती है वही कहलाती है प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। कहाँ पे ये ज़्यादा होती है, जब आइसोबार, आइसोबार वो लाइन होती है जो सेम प्रेशर वाले एरिया को कनेक्ट करती है। तो मान लो ये कुछ एरिया है, ठीक है, पॉइंट ए है और ये दूसरा पॉइंट है बी।
इन दोनों का प्रेशर जो है लेट सपोज सेम है, ठीक है, 250 एमबी है। अब ये दोनों कनेक्ट हो गए, मतलब एक लाइन में है, क्यों? क्योंकि ये सेम आइसोबार के हैं। तो जब ये दोनों पास पास है ना, तो इसका मतलब है कि प्रेशर ग्रेडियंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये पूरा कॉन्सेप्ट क्या है ये मैंने आसान भाषा में समझाया है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। ये क्वेश्चन हमारी डायरेक्टली फिजिकल Geography से है। अब जो हमारी बैच होती है उसमें सिर्फ हम PYQ तक सीमित नहीं होते हैं, कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन करते हैं। तो ये प्रैक्टिस क्वेश्चन मैंने आपको Shoorveer batch में करवाया था। क्या पूछा गया है इसमें कि जो प्रेशर ग्रेडियंट है और जो आइसोबार है इनके बीच क्या रिलेशन है, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन था, बहुत लोगों ने इसमें गलतियां की थी। देखिए क्या होता है इसका सही आंसर, जितना समीप होगा, जितना पास होगा आइसोबार, उतना ही ज़्यादा प्रेशर ग्रेडियंट होगा और उतनी ही ज़्यादा विंड स्पीड होगी। यहीं से क्वेश्चन बेसिकली मैंने फ्रेम किया था, ठीक है। बहुत लोगों ने इसमें ए मार्क कर दिया था। देखिए ए गलत है, ए कैसे सही होगा? जितना क्लोज आइसोबार होगा उतना ही प्रेशर ग्रेडियंट वीक होगा, ऐसा नहीं है। जितना ज़्यादा आइसोबार सामने होगा उतना ही ज़्यादा प्रेशर ग्रेडियंट वीक होगा। तो ये आप बोल सकते हो कि हाँ बैच से भी हम कवर कर सकते हैं और एनसीईआरटी से भी। नेक्स्ट देखिए, हेडले सेल के ऊपर क्वेश्चन था। पहला ये कह रहे हैं जो हेडले सेल है ये विंड पैटर्न को समझने में मदद करता है। दूसरा ये कह रहे हैं जो हेडले सेल है वो इसलिए बनता है क्योंकि इक्वेटर काफ़ी गर्म हो जाता है और बाकी जगहों के मुकाबले इक्वेटर ज़्यादा गर्म होता है, इससे थर्मल सर्कुलेशन क्रिएट होता है। अब ये टॉपिक बहुत लोगों को डिफिकल्ट लगता था, तो ये मैंने पढ़ाया हुआ था यूट्यूब पे, ठीक है, बहुत आसानी से समझ आया था ये, और, और इसमें कमेंट्स जो थे वो भी बहुत वैल्यूएबल थे मेरे लिए। इसमें समझने का कॉन्सेप्ट क्या है वो देख लेते हैं। देखिए क्या होता है, ये जो हमारे इक्वेटर है ये काफ़ी गर्म है, तो गर्म हवा ऊपर की ओर उठती है, ठीक है, गर्म हवा ऊपर की ओर उठती है। देखिए इस पर मैंने क्वेश्चन भी जो फ्रेम किया था वो कैसा था, इसमें आपसे ये पूछा गया था कि जो हेडले सेल का रोल है ना एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में वो क्या है। तो इसका जो सही आंसर था वो ऑप्शन ए था। इसमें ये हम समझते हैं कि जो गर्म हवा है वो इक्वेटर में ऊपर की ओर उठती है और पोल की तरफ मूव करती है, ठीक है। ये हवा ऐसे ऊपर उठ रही है और पोल की तरफ जाने की कोशिश कर रही है, बट ये 30 डिग्री लेटीट्यूड के पास डिसेंड कर जाती है, ठीक है। और ये जो इसकी डेफिनेशन है ना, इसी के आधार पर मैंने ये क्वेश्चन क्रिएट किया था, ठीक है। तो आंसर इसका ऑप्शन ए है। अब यहाँ ये कंफ्यूजन आपको नहीं रखनी है, जैसे ये लिखा राइजिंग अगेन एट 30 डिग्री, ये गलत है, ठीक है। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है। तो इसके आधार पर हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि जो इक्वेटर है इनके पास ये फॉर्म होती है, और इक्वेटर में ही फॉर्म होने का रीज़न ये है क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा हीट देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये दोनों बातें सही है, और ये विंड पैटर्न की ही हम बात कर रहे हैं। ये जो सेल्स है ना, हेडले सेल, फेरल सेल, जिनसे हम ग्लोबल एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन को समझते हैं, ये सेल्स हमारी विंड पैटर्न को समझने में मदद करता है। बहुत आसान हो जाता है ये एनसीईआरटी पढ़ने के बाद। ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। वैसे ये क्वेश्चन CDS में पूछा गया था कि जो हेडले सेल थर्मल सर्कुलेशन है जो कि राइज अप करती है, ये कहाँ डिसेंड करती है, तो इसे हम कहते हैं सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर सेल, ठीक है। ये वाला हिस्सा जिसको हम 30 डिग्री लेटीट्यूड कह रहे हैं, ठीक है।
अगर ये टॉपिक्स आपको किसी भी तरह से मुश्किल लग रहे हैं तो एक बार आप फिजिकल Geography का लेक्चर रेफर करिए। अगला देखिए, ओशन करंट के बारे में ये सवाल है कि जो ओशन करंट है इनमें ह्यूज सरफेस जायर जनरेट होते हैं जो कि ग्लोबल सरफेस विंड पैटर्न के द्वारा डोमिनेटेड होते हैं। दूसरा ये कि जो इक्वेटोरियल करंट है ये कोल्ड वाटर को मूव करती है वेस्ट वर्ल्ड की ओर, और जो पोल वर्ल्ड मूव करती है ईस्ट कोस्ट ऑफ कॉन्टिनेंट्स में। तो ये कोल्ड ओशन करंट नहीं है, ये जो, जो इक्वेटोरियल करंट है ना, ये एक वार्म करंट है, इक्वेटर के पास जनरेट होती है। जैसे ये क्वेश्चन भी था सीडीएस में ही, कौन सी एक कोल्ड ओशन करंट है, तो जो इसमें जो ऑप्शन है ना इक्वेटोरियल करंट, ये वार्म है, ठीक है। Brazilian, Gulf Stream, north equatorial current, ये तीनों वार्म है। तो जब ये वार्म है दैट मीन्स ये कोल्ड वाटर को कैसे मूव कर पाएंगे, ठीक है। सेकंड हो गया गलत, और ऐसे क्वेश्चन का फायदा ही यही है, सेकंड गलत आपको इसमें भी नहीं दिख रहा है। इसमें अगर आप देखो तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट कह दिया गया, यानी ये भी आंसर नहीं है। स्टेटमेंट टू फॉल्स है, बस ये एक ही ऑप्शन में, यानी इसका आंसर जो है ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। ना ये क्वेश्चन देखिए, तो इसमें क्या पूछा गया कि कौन सा जो रामसर साइट है ये भारत के किसी यूनियन टेरिटरी में नहीं है। यूनियन टेरिटरी में नहीं होने का मतलब किसी स्टेट में है, ठीक है। अब ये देखिए कैसे PYQ से सॉल्वेबल है। मैंने कहा ना ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कुछ को छोड़ के PYQ से हैं। पहला इन्होंने कहा होकेरा, ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था सिविल सर्विसेज में, होकेरा के बारे में, रेणुका, रुद्रसागर, सिस्टम कोटा। तो असल में यहाँ जो, अच्छा ये, ये मैंने आंसर नहीं लिखा है यहाँ, मैं बता दे रहा हूँ, होकेरा पंजाब में नहीं है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है। ये क्वेश्चन था CDS 2017 का। सो कर, पंगोंग सो, सोमगो और सो मोरीरी, इसमें पूछा गया कि लद्दाख में कौन कौन से सिचुएटेड हैं। तो इसमें जो सो कर है, पंगोंग सो है और जो सो मोरीरी है, ये तीनों लद्दाख में है, ठीक है। वैसे ये भी मैं बता देता हूँ, ये इनसे भी सवाल बन सकता है। जो सोमगो है ये सिक्किम में है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो अब ऑब्वियस सी बात है, जो सो मोरीरी है वो कहाँ है, लद्दाख में है। अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन को, तो सो मोरीरी कहाँ है, ये सेम क्वेश्चन पूछा गया, हमने देखा अभी ये लद्दाख में। वुलर सबको पता है, बताने की नीड भी नहीं, कितनी बार PYQ में आया है, ठीक है। होकेरा अभी हमने पढ़ा ये, तो आंसर क्या हुआ, ऑप्शन बी। वैसे ये तो ऑब्वियस सी बात है, बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय था, बताने की भी नीड नहीं है, ठीक है। तमिलनाडु में है पॉइंट कैलीमेर, तो आंसर इसका बी है। आगे बढ़ते हैं, ये जो क्वेश्चन था ये थोड़ा अच्छा सवाल है, बट अगेन हमारी सुप्रीमेसी है फिजिकल Geography की। तो इसमें इन्होंने पूछा कि कौन सा जो मास वेस्टिंग का प्रोसेस है ये क्रीप से एसोसिएटेड है। देखिए मास वेस्टिंग क्या होता है, जब कोई सॉइल या सॉइल के जो पार्ट्स हैं वो नीचे की ओर आ रहे होते हैं स्लोप के थ्रू, तो वो मास वेस्टिंग कहलाता है, ठीक है। ये सबसे सिंपलेस्ट परिभाषा है। इसमें इन्होंने क्रीप के बारे में बताया है आगे, ठीक है, कि क्रीप जो है इस कैटेगरी में आता है और ये मॉडरेटली स्लीप स्टीप, यानी बहुत ज़्यादा ढाल नहीं है, मॉडरेट ढाल है, वहाँ पे हमें ये क्रीप देखने को मिलता है।
ज़्यादातर जो इसके मटेरियल है वो काफ़ी स्लो होते हैं, ठीक है, और इवन इतने स्लो होते हैं कि इम्परसेप्टिबल होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशन आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये स्पीड स्लो है क्योंकि फास्ट तो होगा नहीं, अभी हमने पढ़ा ये, इवन इन्होंने हेडिंग में ही बता दिया स्लो मूवमेंट। और ये किसके साथ हो रहा है, ये किसके साथ हो रहा है, ऑब्वियस सी बात है, हम इनकी बात कर रहे हैं सॉइल की, देखिए यहाँ इन्होंने बताया है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा इसका, ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन अच्छा था, इसमें इन्होंने पूछा पोर्ट्स के बारे में, ठीक है, कौन सा जो पोर्ट है वो किस टाइप का है। सिंगापुर जो है ये पोर्ट ऑफ कॉल है और एंट्री पोर्ट है, ठीक है। दूसरा ये कहा गया कि जो करवर है ये नेवल पोर्ट का एग्जाम्पल है। तीसरा जो डोवर है ये आउट पोर्ट का एग्जाम्पल है। ये सी ए पी एफ का क्वेश्चन था, सिंगापुर जो है उसे पोर्ट ऑफ कॉल क्यों कहा जाता है, बहुत बार हमने इसको डिस्कस किया है, जब भी हमने पोर्ट्स पढ़ा हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस किया। पोर्ट ऑफ कॉल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये मेन सी रूट में है, जहाँ पे जो नदियाँ हैं ना ये रिफ्यूलिंग के लिए एंकरिंग करती हैं, मतलब रुकती हैं, यहाँ पे रिफ्यूलिंग होती है शिप्स की, ठीक है। कई बार फूड आइटम्स वगैरह लेना, वाटरिंग, ये सारी चीज़ें। यही क्वेश्चन सी I S F में ही पूछा गया 2022 में, पोर्ट्स ऑफ कॉल का क्या मतलब है, ports where ship use to anchor for refuelling, ठीक है। अब ये चीज़ ऑब्वियस सी बात है एनसीईआरटी में है, जो हमारी ह्यूमन Geography है ना उसमें काफ़ी डिटेल में है, तो ये तो अब कोई कंफ्यूजन की बात नहीं, पोर्ट ऑफ कॉल और एंट्री पोर्ट, एंट्री पोर्ट का मतलब ट्रेडिंग पोर्ट, ठीक है। तो पहला सही है, अगर पहला सही है तो हमारे पास बचते हैं दो ऑप्शंस, ठीक है, दोनों तो गए। दूसरा ये कह रहे हैं जो करवर है ये नेवल पोर्ट का एग्जाम्पल है, अब ये चीज़ एनसीईआरटी में नहीं है, ठीक है, वही मैंने कहा जो दो तीन सवाल ना उसमें ये भी शामिल है। करवर जो है ये नेवल पोर्ट का एग्जाम्पल है, ये बात सच है, ऑप्शंस में पूछा गया है पहले, बट इस तरीके से नहीं है कि किस पोर्ट का एग्जाम्पल है, उसमें उन्होंने पूछा था कुछ मिलिट्री ऑब्जर्वेशन वगैरह से एसोसिएट करके, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सच है कि करवर जो है वो एक नेवल पोर्ट का एग्जाम्पल है। अगेन यहाँ फिफ्टी फिफ्टी की सिचुएशन है, रिस्क लेने वाला थोड़ा सवाल बन जाता था। नेक्स्ट देखिए, अच्छा ये भी मैं बता दूं थोड़ा, डोवर जो है वो कोई आउट पोर्ट नहीं है। आउट पोर्ट का मतलब अगर कोई मेन पोर्ट है उसकी हेल्प के लिए कोई पोर्ट बनाई गई है, ठीक है, उसे आउट पोर्ट कहते हैं। तो डोवर जो है एक मेजर पोर्ट है, ना कि आउट पोर्ट। बाद में ये रिपीट कर सकते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन था। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो है ये किस क्लाउड से बनते हैं, ये आपको जो एनसीईआरटी उसमें डायरेक्ट नहीं देखने को मिलेगा। क्लाउड्स पर तो बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, और वो सारे फिजिकल Geography वाली एनसीईआरटी से होते थे, बट ये डायरेक्ट नहीं है। जीसी लियोंग में हम देखते हैं, इसमें इन्होंने बताया है क्यूमुलोनिम्बस के बारे में कि ये एक टॉवरिंग वर्टिकल क्लाउड होता है, ठीक है, और यहाँ ये बताया गया है कि ये लाइटनिंग को क्रिएट करते हैं और काफ़ी डेंजरस होते हैं। ये क्यूमुलस क्लाउड से ही फॉर्म होते हैं जब ये बड़े हो जाते हैं। क्यूमुलस क्लाउड जब बड़े हो जाते हैं यानी कंजेशन हो जाता है, उनमें फीलिंग हो जाती है और उस तरीके से वो कॉलीफ्लावर के साइज के हो जाते हैं, तो ये क्यूमुलस कंजेस्टस क्लाउड से क्यूमुलोनिम्बस बनता है, ठीक है।
ये देखिए, ये है क्यूमुलोनिम्बस, ठीक है, और क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो है वो इसका मतलब भी समझ लेते हैं कि ये क्यूमुलस कंजेस्टस से क्यों बनते हैं, क्योंकि क्यूमुलस कंजेस्टस का मतलब होता है कि एक स्वेलिंग क्यूमुलस क्लाउड है, ठीक है, जैसे मैंने बताया कॉलीफ्लावर अपीयरेंस के, ठीक है। तो यही बात है कि फिर जब हम कवर करते हैं बाकी सोर्सेज को भी, यही रीज़न है कि बैच में हमने जीसी लियोंग को भी कवर किया, क्योंकि इस तरीके के जब क्वेश्चन आते हैं, खास तौर से मैंने कहा चार पांच टॉपिक के लिए, क्लाउड के लिए, उसके बाद अर्थक्वेक के लिए, वोल्केनो के लिए, ये जो पाँच सात टॉपिक है इसके लिए हमें बस इस बुक को रेफर करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन ग्लेशियर के ऊपर था। देखिए इसमें इन्होंने क्या कहा, सियाचिन ये जो ग्लेशियर है ये नुब्रा वैली में है, दूसरा चुंगफार कुमायूं गढ़वाल में, तीसरा जेमू और चौथा गासर ब्रूम। तो ये सिविल सर्विसेज का क्वेश्चन था। इसमें आप देखो तो ये जेमू के बारे में इन्होंने पूछा कि जेमू मानस में, ये गलत है, ठीक है। जेमू जो ग्लेशियर है ना, जेमू हिमनद कंचनजंगा सिक्किम में है। तो अगर जेमू सिक्किम में है यानी नेपाल में नहीं है तो तीसरा गलत है, दो ऑप्शन हमारे पास बस बचते हैं, ठीक है। तो जो चुंगफारी है पीर पंजाल में है, तो इस तरीके से दूसरा भी हो जाता है गलत और आंसर होगा ऑप्शन ए। तो ये मैं नहीं कह रहा कि आप हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन तक पहुंच गए, बट डिफिकल्ट क्वेश्चन में भी बहुत ही ईजिली फिफ्टी परसेंट एलिमिनेट किया जा सकता है, जो कि बहुत बड़ी बात है, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल वो आपको पॉजिटिव देगा। ये क्वेश्चन था, बराक रिवर जो है ये हेड स्ट्रीम है मेघना नदी की और ये मेघालय से निकलती है, मेघालय पहाड़ियों से। साफ तौर से गलत है, बार बार पूछा गया है कि बराक रिवर मणिपुर की है। देखिए ना, सीडीएस का ही क्वेश्चन है और क्वेश्चन में ही इन्होंने कहा है मणिपुर की। सेम चीज़, कौन सी डेजर्ट रिवर नहीं है, तो ऑब्वियस ही बात है, ये वही जानना चाह रहे हैं कि आप समझ पाओ कि कौन सी नॉर्थ ईस्ट वाली है, ताकि आप एलिमिनेट कर पाओ, ठीक है। बराक नदी डेजर्ट नहीं है ऑब्वियसली। बाकी रूपेन, बनास, मच्छू ये सभी आपको वेस्टर्न पार्ट में देखने को मिलेंगे, गुजरात, राजस्थान में, इस वजह से ये डेजर्ट रिवर का पार्ट बन जाते हैं, बट बराक नहीं, ठीक है। क्या एनसीईआरटी में है? ऑब्वियसली जो इंडियन Geography है इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। क्या है ये पढ़ लीजिए। बराक जो है ये एक इंपॉर्टेंट रिवर है मणिपुर और मिजोरम की। जो फिजियोग्राफी है मणिपुर की ये काफ़ी यूनिक है, क्योंकि लोकटक झील देखने को मिलती है और लोकटक झील के बारे में जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, फुमड़ीज वगैरह आपने पढ़ा होगा, ठीक है, कि ये एक फ्लोटिंग लेक देखने को मिलता है, ठीक है, एक फ्लोटिंग। इसके साथ ही जो मिजोरम है ये मोलासिस बेसिन कहलाता है। और आगे इन्होंने बताया कि जो दो नदियां हैं मिजोरम और मणिपुर की, ये जो बराक रिवर है उनकी ट्रिब्यूटरीज बन जाती हैं और ये जो बराक हैं ये फाइनली मेघना की ट्रिब्यूटरी है। तो अगला सवाल यहीं से फ्रेम होगा डायरेक्ट, ठीक है, और वो ये कि जो बराक है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो ध्यान रखिएगा मेघना नदी की, ठीक है। तो ये पहला जो है वो यहाँ पे गलत है क्योंकि मेघालय कह दिया गया है, जबकि हमने ये बार बार पढ़ा। ये देखिए यहाँ से ये असल में निकलती है, ये वाली बराक नदी है, ये जो ब्लू कलर में है, ठीक है, ये वाली, ठीक है, इस तरीके से जो है।
यहाँ से ये तो ये कहाँ है? अच्छा, ये सहायक नदियों में और भी नदियाँ हैं, ढालेश्वरी है, ये सब भी हम पढ़ेंगे अलग से, ठीक है। तो बराक जो है जैसे मैंने बताया मणिपुर से ओरिजिनेट होती हैं, ठीक है, और, और इसका जो दूसरा नाम है वो सूरमा है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। पहला हो जाता है गलत और हमारे दो ऑप्शन हट जाते हैं। आगे इन्होंने कहा, यानी सेकंड ऑब्वियसली सही है, फिर भी पढ़ लेते हैं। घग्गर जो है वो ड्रेन नहीं होती है समुद्र में और राजस्थान डेजर्ट में ये लॉस्ट हो जाती है, ये बात सबको पता है। तीसरा ये कह रहा है पूथी मारी और मनास, ये ब्रह्मपुत्र की सहायक है, ये यहाँ रिस्क लेना पड़ेगा आपको, ठीक है, ये डिफिकल्ट हो जाता है। पुथीमारी हाँ ब्रह्मपुत्र की सहायक है, बट ब्रह्मपुत्र की बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं जिसमें जो पुथीमारी है इसका जिक्र एनसीईआरटी में नहीं है, ठीक है। बाकी नदियों के हैं, बहुत सारी नदियों के हैं जिसमें मानस भी शामिल है, ठीक है। तो तीसरा यहाँ पे सही होता है और ऑप्शन डी है। अच्छा, ये तो हो गए उन क्वेश्चंस की बात जो डायरेक्टली एनसीईआरटी PYQ से हैं। एक क्वेश्चन और था जिसे हमने एंड में रखा था, ये बाजरे वाला। तो पहला ये कह रहा है कि जो बाजरा है ये राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, गुजरात में, इन राज्यों में देखने को मिलता है, जबकि जो रागी है ये कर्नाटक और तमिलनाडु में देखने को मिलता है उनके कल्टीवेशन। दूसरा ये कि जो बाजरा है ये सैंडी और सेलो ब्लैक सॉइल में अच्छे से ग्रो होते हैं, जबकि जो ब्लैक सॉइल है जिसमें रेड और सेलो ब्लैक सॉइल शामिल है, ये रागी के लिए ज़्यादा सुटेबल है। अब देखिए स्टेट पीसीएस का पैटर्न मैंने कैसे कहा, ये एचपीएससी में पूछा गया रिसेंटली। तो इसमें इन्होंने पूछा मिलेट क्रॉप से खास तौर से रागी के बारे में। रागी जो है ये एक रेनफेड क्रॉप है पहला। दूसरा रागी जो है ये red black sandy loamy shallow black soil. अब यही चीज़ यहाँ देखो, जो रागी है कहाँ गया, ये वाला, ठीक है, रागी रेड सेलो ब्लैक सॉइल, ठीक है, और ये सेकंड सही था। तो अब यहीं से आप समझ लो कि ये सेकंड सही हो जाता है। इसके बाद ये बाजरे वाला भी देख लीजिए, ठीक है, हाँ ये वाला, ये देखिए बाजरे के बारे में पूछा गया था कि बाजरा जो है वो hot and dry climatic condition में सेंट्रल पार्ट और वेस्टर्न पार्ट, तो सेंट्रल वेस्टर्न कौन सा पार्ट हुआ, ये देखिए ना, सेंट्रल वेस्टर्न राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, यही स्टेट्स तो हुए। हाँ ये क्वेश्चन भी देख लीजिए, इसमें इन्होंने वही पूछा बाजरे के बारे में कि बाजरा जो है hot and dry climatic condition में देखने को मिलता है। अच्छा ये कौन से पेपर का है, ये भी हमारे रिसेंट के स्टेट पीसीएस का ही है, ठीक है, झारखंड पीएससी का। बाजरा जो है ये hot and dry climatic condition है वेस्टर्न और सेंट्रल पार्ट, तो वेस्टर्न और सेंट्रल कौन सा पार्ट होता है, राजस्थान, यूपी, गुजरात, यही सब शामिल है मेजरली। ओके, तो यहाँ पे आंसर जो है वो ऑप्शन ए सही होना चाहिए, बिकॉज आप देखो कि ये बात सच है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात इन क्षेत्रों में डोमिनेंटली ग्रो करता है। इसके साथ ही रागी जो है वो कर्नाटक, तमिलनाडु में, बिकॉज यहाँ पे हमें red and shallow black soil देखने को मिलती है। अच्छा, ये क्वेश्चन सी ए पी एफ में पूछा गया था 2023 में रागी के बारे में, ठीक है, लास्ट ईयर। पहला ये कह रहे थे कि मिलेट क्रॉप है जो कि ड्रायर पार्ट में साउथ इंडिया में देखने को मिलता है। दूसरा ये कि एक रबी क्रॉप है जो कि नवंबर और मार्च के बीच है। तीसरा ये कि ये एक रेनफेड क्रॉप है जो कि रेड लाइट ब्लैक और सैंडी लोमी सॉइल में देखने को मिलता है। चौथा ये कि 20 डिग्री 30 डिग्री सेल्सियस के बीच और 50 से 100 सेंटीमीटर रेनफॉल के बीच। ये क्वेश्चन यूपीएससी ने ड्रॉप कर दिया। अब इसका रीजन मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने करेक्ट पूछा है, बट अगर आप ध्यान से समझो तो ऑब्वियस सी बात है ये सदर्न इंडिया के ड्रायर पार्ट में ग्रो करती है, ठीक है। इसके साथ ही ये रबी नहीं है, खरीफ क्रॉप है, ठीक है।
जो रागी है ना वो खरीफ क्रॉप है। इसके साथ ही ये रेनफेड क्रॉप है, हाँ ये बात भी सच है, ठीक है। और ये बात भी बिल्कुल सही है कि जो रेड लाइट है, जो रेड लाइट, इसके साथ ही ब्लैक सैंडी लोम जो सॉइल है, ये इसमें अच्छे से ग्रो करती हैं, ठीक है। तीसरा भी सही होता है, इवन चौथा भी सही था। आई थिंक इन्होंने नॉट करेक्ट पूछना चाहा होगा, ठीक है। खैर जो भी हो, सही यूपीएससी ने ड्रॉप कर दिया। तो यहाँ से भी आप यही चीज़ देख पा रहे हो, ठीक है, ब्लैक सैंडी लोमी सॉइल, ये देखिए, ये ये वाला, ठीक है, ब्लैक सैंडी सेलो सॉइल। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं डायरेक्टली PYQs के बेस पे, ठीक है। रागी जो है ये खरीफ क्रॉप है, समर में देखने को मिलेगी। बाजरा में लीडिंग प्रोड्यूसर राजस्थान है। क्या ये एनसीईआरटी से है? तो देखिए टेंथ क्लास की जो एनसीईआरटी है इसमें आप देखोगे तो इन्होंने बताया है बाजरे के बारे में कि बाजरा जो है ये सैंडी सॉइल और सेलो ब्लैक सॉइल में ग्रो करता है। यही चीज़ तो इन्होंने पूछा। ये देखिए बाजरा सैंडी और सेलो ब्लैक सॉइल में ग्रो करता है, है ना, लाइन बाय लाइन है। इसके बाद आगे देख लेते हैं। तो आगे भी इन्होंने बाकी चीज़ें बताई कि जो रागी है वो ड्राई सीजन का क्रॉप है और red black sandy loamy shallow black soil, ये देखिए रेड ब्लैक सेलो, ठीक है, सारी चीज़ें रिपीटेड है। ये जितने भी PYQs और एनसीईआरटीज के क्वेश्चंस हमने देखे, ये सब कुछ हमारी सूरवीर बैच में कवर्ड है, जिसमें हम डिटेल में बात करते हैं PYQs के साथ साथ एनसीईआरटीज और बाकी सारे सोर्सेज को कवर करते हैं। यानी ये कंप्लीट वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपकी CDS प्रिपरेशन के लिए। इसके साथ ही जैसे मान लो हम साइक्लोन पढ़ रहे हैं तो उसी पे बेस्ड 25 30 UPSC के PYQs को कवर करेंगे। इसके बाद जो रिसेंट पेपर के जो पैटर्न है उनके आधार पर हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस कवर करते हैं। जैसे ये अगर आप देखो जिसमें हमने इन क्वेश्चंस की बात करी, ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन था, ये जो क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया प्रेशर ग्रेडियंट और आइसोबार के बीच क्या रिलेशनशिप है, ये कोई टफ क्वेश्चन नहीं है, बट ऑप्शंस इस तरीके से रखे गए हैं जो चैलेंजिंग है, ठीक है, जो कि पेपर की नीड भी है, ठीक है। ये क्वेश्चन हालांकि ये हमारे डायरेक्ट प्रैक्टिस सेट से भी है, बट ये क्वेश्चन तो आखिर एनसीईआरटी से भी देखने को मिल रहा है, राइट। इसी तरीके से ये भी जो क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया हेडलेस सेल के बारे में, ये भी आप देखो पूरा का पूरा कंसेप्ट रिवाइज हो जाता है जब आप इस तरीके के प्रैक्टिस क्वेश्चन को करते हो तो, ठीक है। तो ये है पूरी प्रोसेस। और हाँ, ज्वाइनिंग की क्या प्रोसेस है ये मैंने आपको ऑलरेडी नंबर प्रोवाइड कर दिए हैं, यहाँ पे आपको जो टीम्स है वो सारी डिटेल्स शेयर कर देती हैं। धन्यवाद, जय हिंद।